इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि किस तरह से हम नए Prospects को अपने business के लिए अट्रैक्ट कर सकते हैं। ओके, मतलब अप्रोच नहीं करना है, लोग हमें, लोग हमसे पूछे, राइट, लोग हमारे साथ काम करना चाहें तो उसके लिए हमें कैसे काम करना होगा, ठीक है। तो इसी के बारे में इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि जो हमारा मेन business वॉल्यूम है वो नोन से कभी नहीं आता, वो हमेशा स्ट्रेंजर्स से आता, नए लोगों से आता, राइट। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करने वाला हूँ कि हम नए Prospects को, ज़्यादा से ज़्यादा Prospects को अपने business के लिए कैसे अट्रैक्ट कर सकते हैं, राइट। अप्रोच नहीं, अट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं, ओके। तो चलिए बात करते हैं। मैं हूं Shafquan, इस वीडियो में मैं आपके साथ ये सारी चीज़ें शेयर करने वाला हूं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब कर लेना। तो देखो, सबसे पहले आता है हमारा ट्रस्ट फैक्टर। अब ट्रस्ट फैक्टर, ट्रस्ट फैक्टर जो है ये हम खरीद नहीं सकते, you have to earn it. आपको अर्न करना पड़ेगा, आपको ट्रस्ट फैक्टर बिल्ड करना पड़ेगा। आप खुद सोचो, अगर कोई भी पर्सन आपके पास आ, कोई भी चीज़ आपको बेचता है, राइट, अगर आपको ट्रस्ट नहीं है तो आप कभी वो चीज़ खरीदोगे नहीं, राइट। तो सिमिलरली जब तक आप अपने कस्टमर्स का ट्रस्ट बिल्ड नहीं करोगे, ट्रस्ट डेवलप नहीं करोगे, तब तक आप अट्रैक्ट नहीं कर सकते। अब वो कैसे करना है, चलिए उसमें आगे हम बात करते हैं। नाउ अब बात आती है यहाँ पे कि how to build trust, ठीक है। अब आप बोलोगे ठीक है, आप तो बोल रहे हो कि ट्रस्ट बिल्ड करना है, लेकिन ट्रस्ट कैसे बिल्ड करें ये भी आप बता दो। तो चलिए इस पे हम बात करते हैं कि ट्रस्ट हम कैसे बिल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले ट्रस्ट बिल्ड करने के लिए आपको Online space में आपको डिजिटल एसेट अपना बिल्ड करना होगा। अब डिजिटल एसेट का मतलब मेरा क्या है, वेरी सिंपल है, आप अपना यूट्यूब स्टार्ट करो, आपसे ही अभी से ही यूट्यूब चैनल स्टार्ट करो, because YouTube is a digital assets. ये एक सर्च इंजन है, मतलब सेकेंड लार्जेस्ट सर्च इंजन है, और जो कि गूगल फर्स्ट है और यूट्यूब सेकंड आता है, सेकंड पे, राइट। तो यूट्यूब पे जितने भी लोग आते हैं वो बाई चॉइस आते हैं, जैसे सोशल मीडिया है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, वो बाई चांस होता है, राइट, स्क्रॉल किया, किसी का भी वीडियो मिल गया। बट यूट्यूब पे लोग आते हैं, सर्च करते हैं एंड वीडियो देखते हैं, राइट। लंबे टाइम तक यूट्यूब पे इन्वेस्ट करता है टाइम। तो सबसे पहले तो आपको डिजिटल एसेट बिल्ड करने के लिए YouTube is the best option. I recommend कि यूट्यूब से आप स्टार्ट करो, ओके। अब यूट्यूब में कैसे ग्रो करना है तो उसके लिए मैंने आपको नीचे लिंक दिया है। ये हमारे मेंटर हैं जिनसे मैंने, जिनसे मैं सीख रहा हूँ यूट्यूब के बारे में, तो इनका फ्री मास्टर क्लास चलता रहता है। तो इस वीडियो के नीचे मैंने लिंक दे दिया है, पहला जो सबसे पहला लिंक है उस लिंक पे क्लिक करके आप रजिस्टर कर सकते हो, जो कि फ्री का मास्टर क्लास है। तो ये सिखाते हैं उसमें कि किस तरह से आप अपने यूट्यूब को ग्रो कर सकते हो, ओके।
अब नेक्स्ट हमारा है ईमेल लिस्ट। अब ईमेल लिस्ट आपको बिल्ड करना होगा। ईमेल लिस्ट बिल्ड करने के लिए, क्योंकि देखो यूट्यूब, आप यूट्यूब अगर हमारे कंट्रोल में नहीं है, लेकिन जो ईमेल लिस्ट आपका है वो आपके कंट्रोल में होता है। लेट्स सपोज फ्यूचर में, इन फ्यूचर आपने कोई अपने डिजिटल प्रोडक्ट्स निकाला, डिजिटल प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो, अगर आपके पास ईमेल लिस्ट, लेट्स सपोज मान लो एक हज़ार लोगों की ईमेल लिस्ट है, ईमेल डेटाबेस है आपका, और अगर आप एक वन क्लिक में एक हज़ार लोगों तक आपका ईमेल पहुंच जाता है, और उस मान लो कोई डिजिटल प्रोडक्ट्स आपका सिर्फ एक हज़ार रुपये का भी है डिजिटल प्रोडक्ट्स, ठीक है, अगर वो दस लोग भी परचेज कर लेते हैं, एक हज़ार ईमेल आपने भेजा, एक हज़ार में से अगर दस लोगों ने भी आपके प्रोडक्ट्स को परचेज किया तो वन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाई टेन कर दो, मतलब टेन थाउजेंड ईजिली आप इस तरह से कमा सकते हो। मतलब यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है, एक मिनिमम मैं आपको बता रहा हूँ, राइट। तो email list is very very important. उसके बाद अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उस पर फोकस कर सकते हो। देखो अभी मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इस पर आप ईमेल लिस्ट पे आप इन फ्यूचर मतलब आगे चल के आप ध्यान दे सकते हो और अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, बट अभी एट प्रेजेंट मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि यूट्यूब से आप स्टार्ट करो अपनी जर्नी को, ठीक है। यूट्यूब से स्टार्ट करो एंड अपना डिजिटल एसेट बिल्ड करना शुरू करो। क्रेडिबिलिटी बिल्ड करोगे तभी आपका ट्रस्ट फैक्टर डेवलप होगा। अब दूसरा जो आता है सबसे important, that is back end system should be ready. Okay, आप business को बिल्ड करने के लिए आपका बैक एंड सिस्टम रेडी होना चाहिए, ठीक है। अब बैक एंड सिस्टम का मतलब क्या है मेरा, तो ये थोड़ा सा आप समझ लो। लीड कैप्चरिंग सिस्टम, आपका लीड कैप्चरिंग सिस्टम होना चाहिए। ओके, कंटेंट क्रिएट करने से पहले, यूट्यूब स्टार्ट करने से पहले आपका बैक एंड सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि जब आप यूट्यूब स्टार्ट करोगे, आप जब वीडियोस बनाओगे, तो जब वहाँ से जो लीड्स आएगा, तो उससे पहले लीड्स मतलब लीड जनरेट करने से पहले आपका बैक एंड सिस्टम रेडी होना चाहिए, लीड कैप्चरिंग सिस्टम। अब लीड कैप्चरिंग सिस्टम का मतलब क्या है? Very simple, landing page, thank you page and lead magnet. Lead magnet एक पीस ऑफ कंटेंट होता है, राइट, जिसे हम डिजिटल ब्राइब भी कहते हैं, तो जिसके बदले में लोग आपको ईमेल, अपना नेम, ईमेल, व्हाट्सएप नंबर देते हैं, राइट। तो ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। और लीड मैग्नेट आपका ई बुक भी हो सकता है या कोई लाइव या रिकॉर्डेड वेबिनार हो सकता है। ओके, तो ये हो, ये हो गया हमारा लीड कैप्चरिंग सिस्टम। अब नेक्स्ट जो है हमारा, that is lead generation system. अब लीड जनरेशन सिस्टम जो है आपका, दैट इज अब कंटेंट मार्केटिंग, जो मैं आपको बता रहा था यूट्यूब, यूट्यूब स्टार्ट करने से पहले आपको फर्स्ट स्टेप में क्या करना है, आपका बैक एंड सिस्टम को रेडी करना है। बैक एंड सिस्टम में लीड कैप्चरिंग सिस्टम आपका रेडी होना चाहिए। ओके, जब आपका लीड कैप्चरिंग सिस्टम रेडी हो जाएगा तब आप यूट्यूब पे कंटेंट क्रिएट करोगे, तब आपका लीड जनरेशन सिस्टम होगा, राइट। तब आपको लीड्स की कोई कमी नहीं होगी। ई लर्निंग, उसके बाद ई लर्निंग ऑनबोर्डिंग सिस्टम होना चाहिए। जो भी नए टीम मेंबर्स आएंगे आपकी टीम में तो उनके लिए एक ऑनबोर्डिंग सिस्टम होना चाहिए ऑनलाइन, जो भी है रिकॉर्डेड ट्रेनिंग्स वगैरह, राइट। क्योंकि हर जो भी नए पर्सन आएगा आपको, हर एक पर्सन को नए नए पर्सन को बार बार बैठा कर आप ट्रेन नहीं कर सकते, राइट। तो एक ई लर्निंग ऑनबोर्डिंग सिस्टम होना चाहिए। और बैकएंड सिस्टम किस तरह से आपको बनाना है अगर आप जानना चाहते हो तो इस लिंक पे जाओ, इस वीडियो के नीचे दूसरा लिंक जो है वो मैंने दे दिया है, ये लिंक, उस लिंक पे क्लिक करके आप सीख सकते हो किस तरह से आप अपना बैकएंड सिस्टम रेडी कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपना बैकएंड सिस्टम रेडी करो एंड बैकएंड सिस्टम रेडी करने के बाद फिर आप अपना यूट्यूब जर्नी स्टार्ट करो, ओके। तो जब आप यूट्यूब जर्नी स्टार्ट करोगे तब फिर आपका जो बैक जो वहाँ से लीड्स आएगा तब वो फिर आपके लिए फ़ायदा होगा आपके डेटाबेस में, क्योंकि बैकएंड सिस्टम आपका स्ट्रॉन्ग रहेगा तब आपका जो लीड्स आएगा वो आपको बेनिफिट्स होगा, ओके। तो इस लिंक पे जाओ, दूसरा लिंक है इस वीडियो के नीचे, उसमें आपको सारी सारा डिटेल्स मिल जाएगा, राइट। नाउ अब कंक्लूजन ये लिखना कि यू विल अट्रैक्ट बायर्स। जब आप इस तरह से करोगे, जब आपका बैकएंड सिस्टम रेडी हो जाएगा और जब आप यूट्यूब पे काम करना शुरू कर दोगे, तब आप क्या होगा कि तब लोग आपको लोग आपको अट्रैक्ट करेंगे, राइट। लोग आपसे पूछेंगे, आप जब वीडियोस बनाओगे यूट्यूब पे, आप वीडियोस तीन तरह से तीन तरह की वीडियो आप बना सकते हैं। एक तो जो जिस कंपनी में आप हो उस कंपनी से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स हैं, और दूसरा हो गया Network Marketing, राइट, और तीसरा हो गया मेक मनी से रिलेटेड। तो ये वीडियो बना सकते हो एंड वहाँ से लोग आपको कांटेक्ट करेंगे, लोग आपको अप्रोच करेंगे। You will not approach, okay, you will not approach customers, you will attract buyers. मतलब कि जो ऑलरेडी माइंड मेकअप बना चुके हैं, उनको Network Marketing करना है, उनको प्रोडक्ट्स खरीदना है, वो लोग आपसे कांटेक्ट करेंगे, राइट। तो आपको ज़्यादा उस पर टाइम वेस्ट भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। This is the best way to build network marketing business, right. अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहेगी। और इस वीडियो से रिलेटेड भी कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट करो, I will be more than happy to answer, right. और सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।